गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आशा करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। बच्चों, आज हम कक्षा आठवीं का, है ना, कक्षा आठवीं का संस्कृत का दसवां पाठ पढ़ने वाले हैं, दशम पाठ। ठीक है बच्चों, दसम पाठ का नाम है राष्ट्रीय संचय, मतलब होता है राष्ट्रीय बचत। क्या होता है? राष्ट्रीय बचत। चलिए देखते हैं बच्चों, इस पाठ में क्या बताया जा रहा है। शिक्षक और बच्चों के बीच में जो बातचीत होती है, हो रही है है ना, राष्ट्रीय बचत के बारे में बातचीत हो रही है। दोनों आपस में बात कर रहे हैं कि क्या-क्या होता है, उसी को आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो देखते हैं यहाँ पे ख्याति नाम की जो बच्ची है वो क्या बोल रही है, है ना। ख्याति बोल रही है गुरु अस्मिन वृक्षे किम लंबते, है ना, बोल रही है कि गुरुजी इस वृक्ष में क्या लटक रहा है, है ना। देखिए चित्र में भी दिया हुआ है कि यहाँ पर ये बच्चे, बच्चा जो है, है ना, अपने शिक्षक से, है ना, ये पूछ रहे हैं कि ये जो चीज़ है वो क्या चीज़ लटक रहा है। आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, उसी को वहाँ पे बताया जा रहा है। ठीक है, तो ख्याति पूछ रही है कि गुरुजी इस वृक्ष में क्या लटक रहा है। ठीक है, शिक्षक, शिक्षक जो है वो बोले ख्याते किम त्वमे त्वमे तः न जानासि अयम मधुकोशः। बोल रहे हैं कि ख्याति, क्या तुम यह नहीं जानते, यह मधुमक्खियों का छत्ता है। क्या है? मधुमक्खियों का छत्ता है। ठीक है, प्रत्युषः कस्माद् मधुकोश, कोशः कोश्यम निर्मितः, है ना। अब यहाँ पे प्रत्युष नाम का बच्चा बोलता है कि मधुमक्खी अपना छत्ता किस प्रकार बनाती है, मतलब किस प्रकार निर्माण करती है। फिर शिक्षक बोलते हैं प्रत्युष मधुमक्खी मधुमक्षिका शनैः शनैः पुष्परसम आह आहत्य एकत्रित कुर्वन्ति, है ना, एकत्रित कुर्वन्ति। यदि कोऽपि मधु ग्रहीतु ग्रहीतुमयाति तर्हि मक्षिका तम दशन्ति, है ना। बोल रहे हैं कि शिक्षक जो है वो प्रत्युष से बोल रहे हैं मधुमक्खी क्या करती है, धीरे धीरे, शनैः शनैः मतलब होता है धीरे धीरे फूलों का रस लाकर इकट्ठा करती है, है ना। यदि कोई भी शहद लेने के लिए आता है तो मधुमक्खी उसे क्या करती है, डस लेती है। दशंती मतलब होता है डस लेती है। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं शिवा, है ना। ये सारे बच्चे हैं जो एक एक करके अपने टीचर से प्रश्न पर कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे किसकी बारी आई है, शिवा की बारी। तो शिवा बोल रहे हैं गुरु शनैः शनैः पुष्परसाय कथम एतावान महान मधुकोश जायते। अब यहाँ पे शिवा बोल रहे गुरुजी धीरे धीरे फूलों के रस से कैसे इतना बड़ा मधुमक्खियों का क्या बनता है, छत्ता बनता है। महान मतलब इतना बड़ा मधुमक्खियों का छत्ता कैसे बनता है। शिक्षक शिवे न जान न जानासि, है ना। इदम वचनम प्रसिद्धमस्ति जल बिंदु निपातेन क्रमशः पूर्यते घटः। अब यहाँ पे शिक्षक जो हैं वो बोल रहे हैं, क्या तुम नहीं जानते, क्या नहीं जानते हो, यह वाक्य प्रसिद्ध है, बूंद बूंद जल से जल के गिरने, बूंद बूंद जल के गिरने से क्रम क्रम से घड़ा भरता है, है ना। मतलब यहाँ पे बोल रहे हैं एक एक बूंद अगर पानी घड़े में गिरे तो पूरा घर जो है, घड़ा जो है वो भर जाता है, है ना। अब यहाँ पे श्यामा, है ना, श्यामा जो है वो पूरी अवाम ज्ञातम अहमपि एक कस्य रूप रूप्यकस्य संचयेन सत सतरूपका रूप्यकाणि संचयति संचितवती, है ना, संचितवती। अब यहाँ पे श्यामा जो है वो बोल रही है, श्यामा हाँ जानती हूँ। क्या बोल रही है, हाँ जानती हूँ, मतलब अहम ज्ञातम मतलब मुझे पता है, है ना, मैं भी एक एक रुपया जमा करके सौ रुपये जमा किए हैं, है ना। सत रुपया रूप्यकाणि मतलब होता है सौ रुपये, मैंने एक एक रुपये करके सौ रुपये जमा किए हैं। शिक्षक त्वम अहम धनस्य प्रयोग कथम करियस्य करिष्यति, है ना। अब शिक्षक जो है वो श्यामा से पूछ रहे हैं, शिक्षक तुम इस धन का उपयोग कैसे करोगी, है ना। श्यामा गुरु अहम भूचालेन पीड़ित पीड़ित जनानां सेवार्थ इदं ध इदं धनं स समर समर्पयिष्यामि समर्पयिष्यामि बोल रहे हैं कि गुरुजी मतलब अपने टीचर से, गुरुजी मैं भूकंप से पीड़ित लोगों की सेवा के लिए यह धन समर्पित करूँगी। मतलब जहाँ पे भूकंप आया है वहाँ के लोगों के लिए उसकी सहायता करने के लिए मैं ये दूँगी, है ना। ये जो धन मैंने सौ रुपये इकट्ठा किए हैं उसको दूँगी। फिर शिक्षक बोलते हैं, शिक्षक बाडम त्वम देव कार्ये साधु अकरोह प्रथम प्रथम स्वव्ययार्थ प्राप्त्येन धनं संचय द्वितीय च तस्य संचयस्य धन, धनस्य भूचाल पीड़ित जनानां सहायतार्थ प्रदानम, है ना। अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि शिक्षक बोल रहे हैं, बहुत अच्छा, तुमने जो कार्य अच्छा अच्छा किए। पहला अपने खर्चे से मतलब यहाँ पे बोल रहे हैं कि शिक्षक बोल रहे हैं, तुमने बहुत अच्छा कार्य किए हैं, तुमने दो बहुत अच्छे कार्य किए हैं, है ना। पहला क्या कार्य क्या किया कि अपने खर्चे से धन को बचाया, इकट्ठा किया, संग्रह किया और दूसरा कि भूकंप पीड़ित लोगों के लिए तुमने सहायता देने के लिए सोची, है ना, सहायता के लिए दान कर दी, ठीक है। उसके बाद कक्षा के अन्य अन्य छात्रों को संबोधित करते हुए, है ना, संबोधित कर रहे हैं शिक्षक। छात्रा श्यामा पश्यन्तु अनया स्वव्यर्थयां प्राप्त धनं न केवलं संचयकृत अपितु अपितु भूचाल पीड़ितेभ्यः प्रदेभ्यः प्रदाय सद सदुपयोगपि कृत, है ना। अब यहाँ पे शिक्षक जो है सब बच्चों को संबोधित करते हुए बोल रहे हैं कि छात्रों, श्यामा को देखो, उसने अपने जेब खर्च के लिए प्राप्त धन को न केवल जमा किया, है ना, क्या किया, न केवल जमा किया, न केवल जमा किया बल्कि भूकंप पीड़ितों, है ना, भूकंप पीड़ित के पीड़ितों को देकर सदुपयोग भी किया, है ना, उसका मतलब सही उपयोग किया। पुष्कर, अब यहाँ पे पुष्कर नाम का बच्चा है, वो गुरो धन संचयस्तु कोशाल को कोशालय पात्र पात्र पात्रालय माध्यमेन च भवति च भवति, कृपया भवान् तद्विषये अस्मान् उपदिशतु उपदिशतु। अब यहाँ पे बोल रहे हैं पुष्कर जो है वो बोल रहा है कि गुरुजी धन संचय तो बैंक और डाकघर के माध्यम से भी होता है, है ना। किससे किससे होता है कि डाकघर और बैंक के माध्यम से होता है। कृपया आप उस विषय में हमें उपदेश दीजिए, है ना। बोल रहे हैं कि आप इस विषय के बारे में हमें बताइए। शिक्षक आम छात्र देशस्य आर्थिक सामाजिक औद्योगिक वि, विकासाय च धनमावश्यकम, है ना, धन आवश्यकम। अब यहाँ पे शिक्षक बोल रहे हैं हाँ छात्रों मैं तुम्हें मतलब उस चीज़ के बारे में बताऊंगा। बोल रहे हैं हाँ छात्रों, देश के आर्थिक सामाजिक और औद्योगिक विकास के लिए धन आवश्यक होता है, है ना। अब हमारे देश में आर्थिक है, सामाजिक है, औद्योगिक है, इन सब के विकास के लिए धन की आवश्यकता होती है। आगे ख्याति गुरु धन प्राप्ति साधनानि कानि कानि, है ना। अब यहाँ पे ख्याति पूछ रही है गुरुजी, धन प्राप्ति के क्या क्या साधन हैं, है ना? धन को प्राप्त करने के लिए क्या क्या साधन है? शिक्षक, है ना? शिक्षक बोल रहे हैं, धन प्राप्ति साधनेषु करग्रहणम औद्योगिकोत्पादनम इत्यादीनि साधनानि निर्यातं सन्ति। कोषालय पात्र कोषालय पत्रालय माध्यमेन च नागरिकाः Rashtriy sanchay योजना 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 अंतर्गतं धन संग्रह कुर्वन्ति, धन संग्रह कुर्वन्ति। अब यहाँ पे जो गुरुजी हैं, वो जो शिक्षक हैं, वो बोल रहे हैं धन प्राप्ति के साधनों में कर लेना, है ना? कर लेना, औद्यो, औद्योगिक उत्पादन, है ना? इत्यादि साधनों का निर्यात करना निर्यात करना है। बैंक, डाकघर आदि के द्वारा नागरिकों से राष्ट्रीय बचत योजना के अंतर्गत क्या करते हैं? धन संग्रह करते हैं। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं सीवा, है ना? सीवा Rashtriy sanchay योजना का। अब यहाँ पे सीवा जो है वो बोल रहे हैं राष्ट्रीय बचत योजना क्या है, है ना? राष्ट्रीय बचत योजना क्या है? तो शिक्षक बोलते हैं, यहाँ पे शिक्षक बोल रहे हैं शासने नगरेषु ग्रामेषु च कोषालयानां पात्रालयानां च शाखां स्थापिता, तेषु बालकः बालिका वयस्क च धन संचय कुर्वन्ति। तत्र पात्रालयानां सेवा विशेष रूपेण उल्लेखनीया अस्ति, है ना? उल्लेखनीय अस्ति। अब यहाँ पे शिक्षक जो हैं वो बता रहे हैं, ठीक है? शिक्षक क्या बता रहे हैं कि शासन के द्वारा, शासन के द्वारा नगरों में और गांवों में बैंकों और डाकघर की शाखा स्थापित की जाती है, है ना? उसकी इकाई स्थापित की जाती है। उनमें बालक होते हैं, बालिका होते हैं, जो वयस्क हो जाते हैं, मतलब युवा हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो अपने धन का संचय करते हैं। वहाँ डाकघर की सेवा विशेष रूप से उल्लेखनीय है, है ना? पत्रालयानाम मतलब होता है डाकघर, ठीक है बच्चों। तो जो यहाँ पे बता रहे हैं शिक्षक जो हैं, जो बच्चे बड़े हो जाते हैं, लड़का या लड़की, वो डाकघर से या बैंकों में अपना धन, अपना जो पैसा होता है उसको एकत्र कर सकते हैं, संचय कर सकते हैं। श्यामा तत्कथम, है ना, वह कैसे, अब पूछ रहे हैं कि वह कैसे।
शिक्षक, है ना? पात्रालय पात्रालय संचालिता अनेकाः संचय योजना सन्ति, है ना? अब वो शिक्षक बोल रहे हैं कि डाकघर के द्वारा अनेकों जमा योजनाएँ संचालित है। ताह का पुष्कर जो है वो पूछता है, ताह का वे कौन सी है है ना? वे कौन सी है? शिक्षक, संचय, शिक्षक, है ना? संचय पुरस्कार योजना, संरक्षित संचय योजना, भविष्य निधि योजना इत्यादि, भविष्य निधि योजना इत्यादि, है ना? संचय पुरस्कार योजना, सुरक्षित संचय योजना और भविष्य नीति योजना इत्यादि है। फिर श्यामा अहो पात्रालय माध्यमेन तु अनेकाः संचय योजनाः संचालिताः। अब श्यामा जो है वो बोलती है, ओहो, डाकघर के माध्यम से तो अनेकों जमा योजनाएँ संचालित है है ना? अब बोल रही है कि बाप मतलब ओहो, कितना सारा मतलब डाकघर के माध्यम से संचालित होती है। शिक्षक अकथ अथ किं छात्राणां लाभाय पत्रा पत्रालय माध्यमेन विद्यालयेषु संचा संचायिका योजनाः अपि व्यवस्था अस्ति, है ना? अब शिक्षक जो हैं वो बता रहे हैं कि ऐसा क्या छात्रों के लाभ के लिए डाकघर के माध्यम से विद्यालयों में संचालित योजनाएँ भी संचालित योजनाएँ भी की भी व्यवस्था है। अब प्रत्युष प्रत्युष बोलते हैं गुरु संचा संचायिका योजना विषय किश्चित कथम किश्चित कथम। अब प्रत्युष बोले गुरुजी संचायिका योजना के विषय में कुछ कहिए, है ना? अब वो पूछ रहे हैं कि संचय योजना के बारे में आप मुझे कुछ और बताइए। शिक्षक बोलते हैं अवश्य शृणुतः, मतलब अवश्य बताऊंगा, सुनो, है ना? संचय योजना योजना नाम संचेतु सुविधा अस्ति विद्यालयेषु संचालिता योजना नाम पुरुष का करार्थ व्यवस्था अस्ति, है ना? अब यहाँ पे शिक्षक बता रहे हैं अवश्य सुनो, संचायिका योजना में जमा करने की सुविधा है, है ना? क्या है? जमा करने की सुविधा है। विद्यालयों में संचालित योजनाओं में पुरस्कार भी की भी व्यवस्था है, है ना? अब यहाँ पे शिक्षक जो हैं वो सब बता रहे हैं कि यहाँ पर पुरस्कार भी अगर बचत करते हो तो उसमें पुरस्कार की भी क्या है, योजना है। ठीक है बच्चों, आगे प्रत्युष प्रत्युष गुरु गुरु संचय संचायिका योजना योजना विषये किश्चित् कथय, है ना?
किश्चित् कथय। सॉरी बच्चों, ख्याति का पढ़ने वाले हैं, है ना? ख्याति, गुरो यदि एव तहि वयम अपि स्वकीयं धनं पत्रालयेषु संचयित कर, करिष्यामः, है ना? अब यहाँ पे ख्याति जो है वो बोल रही है, गुरुजी यदि ऐसा है तो हम भी अपने धन को डाकघर में क्या करेंगे, जमा करेंगे, है ना? शिक्षक, अब यहाँ पे फिर शिक्षक बोल रहे हैं, ख्याति तो बोल रही हैं कि अगर पुरस्कार मिलता है, ऐसी बात है, मतलब जमा करने से फ़ायदा होता है, तो हम भी अपना धन जो है वो डाकघर घर में जमा करेंगे। तो शिक्षक बोलते हैं अवश्य कुरुतः, है ना? अवश्य कुरुता आशाम सर्वाशा योजनानां विषये वितरणं पत्रा पत्रालयेभ्यः प्राप्तुं शक्येत। छात्रः Rashtriy sanchay योजना व्यक्तिते समाजस्य देशस्य च विकासाय सहायिका। भारत भारतदृश्य विकासशील देशेषु तु देशेषु तु आशायां योजना योजनानां महती महती उपयोगिता अस्ति, है ना? उपयोगिता अस्ति। अतः अब अस्माभिः सञ्चय योजनानां प्रसाय प्रसाराय प्रयत्नो विधेय उप, उक, उक्तमपि, है ना? उक्तमपि। क्षणशः कणश्च कणश्चैव विद्या विद्यामर्थ चिंतयते, है ना? अब यहाँ पे शिक्षक जो है वो बोल रहे हैं, है ना, कि अवश्य करो, है ना, अवश्य करो। शिक्षक जो हैं वो बोल रहे हैं, जब ख्याति बोलती है कि हमें भी धन की, धन को एकत्र करना चाहिए, है ना, डाकघर में जमा करना चाहिए, तो शिक्षक बोलते हैं अवश्य करो। इसकी इसकी सभी योजनाओं के विषय विषय में विवरण डाकघरों से हम प्राप्त कर सकते हैं। इन सब के बारे में, है ना, जितनी भी योजनाएँ हैं उन सब के बारे में हम डाकघर से जानकारी क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, छात्र राष्ट्रीय जमा योजना व्यक्ति, है ना, समाज और देश के विकास के में क्या होते हैं, समाज और देश के विकास में सहायक होते हैं। भारत जैसे विकासशील है ना? भारत जैसे विकासशील देशों में तो इन योजनाओं की बड़ी क्या है, उपयोगिता है। ठीक है बच्चों, अतः हमें भी बचत योजना के प्रसार के लिए प्रयत्न करना चाहिए, है ना? कि हमें भी सबको बताना चाहिए कि हमें भी बचत करना चाहिए। कहा गया है कि एक एक कण से धन और एक एक क्षण से विद्या के विषय में सोचना चाहिए, है ना? बोल रहे हैं कि एक एक मतलब थोड़ा थोड़ा करके भी बचत किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को यह चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। ठीक है बच्चों, नीचे शब्दार्थ दिया हुआ है, उसको आप लोगों को कॉपी में कंप्लीट करना है। ठीक है बच्चों, इसके नीचे में अभ्यास प्रश्न दिया हुआ है, ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को कॉपी में लिखवाऊंगी। तो आज के लिए बस इतना ही बच्चों, आशा करती हूँ कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। आज के लिए बस इतना ही, आगे की पढ़ाई हम कल देखेंगे। Thank you बच्चों।